हमारी कहानी की शुरुआत ड्रामे की फीमेल लीड जिसका नाम साउची होता है उससे होता है। वो भाग रही होती है क्योंकि उसकी जो फैमिली थी उसे ज़बरदस्ती एक डिसेबल बंदे से शादी करवाने के लिए लगी हुई थी और वो सोच रही थी कि मैं ऐसे बंदे से तो शादी नहीं कर सकती, मैं अपनी फियांसी के पास जा रही हूँ। तभी हमें दिखाया जाता है वो एक होटल के बाहर ऐसे कमरे में, ऐसे कमरे के बाहर होती है, अंदर दो लोग लगे हुए थे जिनमें से उसका एक फियांसी था, दूसरा दूसरी उसकी बहन थी और दोनों एक दूसरे के साथ ऐसे गुलछर्रे उड़ा रहे होते हैं और हमारी साउची के बारे में उल्टी सीधी बातें बोल रहे थे। ये सब सुनने के बाद साउची को बहुत बुरा लगता है। अंदर जाने के बाद वो पूछती है कि तुम ये सब कैसे कर सकते हो, तुम मेरे फियांसी थे। वो बोलता है कि मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। और उसके बाद वो उसे बोलता है कि तुम्हारे लिए सबक यही होगा कि तुम एक डिसेबल बंदे से शादी करो ताकि तुम पूरी लाइफ रोती रहो, ऐसा वो बोलता है। ये सुनने के बाद साउची को बड़ा गुस्सा आता है। वो उसके मुंह पर उसका जो दिया हुआ रिंग था वो फेंकती है। वो जाने वाली होती है। उसका जो एक्सपीरियंस है वो बोलता है कि आज तक तो तुमने मुझे हाथ लगाने दिया नहीं। और उसके बाद वो अपना ड्रिंक ले आता है और वो उसे ज़बरदस्ती पिलाने लगता है और वो बोलता है कि अब तुम मुझे छोड़ के जा ही रही हो तो थोड़ा सा तो मैं प्रॉफिट ले लूँ। और उसके बाद हमारा जो फिर मिस्टर फियांसी होता है वो ऐसे उसके साथ ज़बरदस्ती करने की ट्राई करता है, लेकिन तभी वहाँ पर जो साउची थे साउची थी उसके पापा आ गए थे और ये पता करने के बाद वो लोग वहाँ से भाग गए थे। हमें दिखाया जाता है साउची सोचती है अगर पापा पकड़ेंगे तो बहुत प्रॉब्लम होगी, तो वो ऐसे अपने आप को बचाते बचते बचाते भाग रही होती है। एक कमरे के ऐसे दरवाजे पे वो ऐसे सपोर्ट ले रही थी ताकि वो खड़ी हो सके, लेकिन वो अंदर घुस गई क्योंकि वो दरवाज़ा ओपन था। अंदर था हमारे ड्रामे का मेन लीड जिसका नाम लीन होता है। वो बोलता है तुम कौन हो, यहाँ पर क्या कर रही हो। तभी वो बोलती है कि प्लीज़ मेरी मदद करो। और उसके बाद ऐसे वो आने वाली थी, स्लिप खा गई। और उसके बाद वो बोल रही थी कि मेरे फैमिली वाले किसी रैंडम डिसेबल बंदे से मेरी शादी करवा रहे हैं तो प्लीज़ मेरी मदद करो। और उसके बाद उसे ऐसे किस करने लगती है। तभी लीन उसे रोकते हुए बोलता है कि तुम्हें क्या बोल रहे हो, यहाँ से हटो, तुम्हें आइडिया नहीं है तुम कि मैं कौन हूँ। तभी वो बोलती है कि प्लीज़ मेरी मदद करो, मैं उस बंदे से शादी नहीं कर सकती। और उसके बाद मैडम का कंट्रोल आउट ऑफ कंट्रोल हो गया और हमारा बंदा था एक लड़का, तो उसका भी कंट्रोल अब खुद से ख़त्म हो गया और दोनों एक दूसरे के साथ नाइट स्पेंड कर लेते हैं। सुबह दिखाया जाता है जो हमारा बंदा होता है वो पहले उठ चुका था। वो अपने असिस्टेंट को बोलता है कि एक काम करो, इसके लिए मैं मेरा एक नया आइडेंटिटी बनाओ, क्योंकि ये बंदी एक डिसेबल बंदे से तो शादी नहीं कर सकती जो खुद मैं ही था, लेकिन मुझसे सोच सकती है, मेरे बेड तक आ सकती है, तो मुझे जानना है सच क्या है। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है अगले वाले सीन में वो फिर से बेड पे जाता है और सोने का ड्रामा करता है। जब हमारी शाओची ऐसे उठती है तो वो देखती है वो तो गलत ही हालत में थी, तो आप लोग समझ जाओ किस वाले गलत हालत में। और जो हमारा लीन होता है वो उठने का ड्रामा करता है, मतलब वो भी शौक होने का, और थोड़े एम्बेरस थे दोनों। और उसके बाद हमारी शाओची बोलते हैं कि मैं इस चीज़ का भरपाई ज़रूर करूँगी, इसकी ज़िम्मेदारी मैं लूँगी। और उसके बाद वो उसे सॉरी बोलती है और उसके बाद वो अपनी सारी प्रॉब्लम बताती है और वो बोलती है कि क्या तुम मुझसे शादी करोगे। ये सुनने के बाद वो बोलते हैं कि शादी मतलब, तभी वो बोलती है।
देखो मैं किसी ऐसे रैंडम डिसेबल पर्सन से तो शादी नहीं कर सकती, इससे बेटर है तुम्हारे साथ मेरा जो भी हो उसके लिए मैं तुमसे शादी करूँ कुछ वक्त तक, जब तक मेरे फैमिली वाले मुझे उस बंदे से शादी करने के लिए फोर्स ना करे, मतलब वो प्रेशर देते रहेंगे तो तब तक तुम मेरे पति रहोगे तो मैं भी बचूँगी और तुम्हारे सारे रिस्पॉन्सिबिलिटी मैं लूँगी। और जो हमारा लीन है वो बोलता है कि कोई बात नहीं, और उसके बाद वो बोलता है कि तुम्हें जिस दिन डिवोर्स लेना हो मुझे बता देना, मैं दे दूँगा। और उसके बाद दोनों शादी कर लेते हैं। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है जो शाओची थी वो उसके गैरेज तक चली जाती है। ऑलरेडी जो लीन था उसने अपने असिस्टेंट को बोलकर उस गैरेज को अपने नाम पे करवाया था, ऐसा दिखाने के लिए कि वो यहाँ पर काम करता है। और उसके बाद सीन यहीं पर कट होता है। अगले सीन में हमें दिखाया जाता है लीन ऑफिस में चला जाता है। वहाँ पर आज नए वाले एम्प्लॉयज़ का सिलेक्शन होने वाला था, जहाँ पर नया डिज़ाइन लॉन्च होने वाला होता है। और यहाँ पर जो हमारी बंदी थी साउची, उसका डिज़ाइन बहुत प्यारा था और लीन ये सेलेक्ट करवा देता है, लेकिन अभी भी वो उसके सामने आया नहीं था और वो सच्ची में गाइस व्हील चेयर में ही था। और यहाँ पर लीन को मिस्टर लू कह के सब लोग बुलाते थे, तो एज एन व्हील चेयर में बैठने वाला इंसान ए मिस्टर लू है, आप लोग कंफ्यूज मत हो जाना। हमें दिखाया जाता है बाद में जो साउची थी वो हमारे लीन यानी कि लू को कॉल करके बोलती कि मेरा सिलेक्शन हो गया, अब हमें कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है अगले वाले सीन में जब साउची आगे जा रही होती है तो उसकी स्टेप सिस्टर आती है आगे, उसके घर के कुछ लोग थे और साउची को उठा के घर पे ले जाते हैं। उसके पापा उसे एक तमाचा मारते हैं। रीज़न ये था कि मैडम ने किसी रैंडम मैकेनिक से शादी कर लिया था और ये बात फैल गई थी, बस किस बंदे से ये पता नहीं था। पापा उसे बहुत ज़्यादा गंदी गंदी तरीके से ट्रीट करते हैं। अब ये लॉजिक आप लोग खुद ही ढूंढ लेना कि दो बच्चे आए थे, एक बच्चे के साथ ऐसा क्यों होता है हर चाइनीज़ ड्रामे में। हमें दिखाया जाता है जो साउची थी वो काफ़ी परेशान थी और वो बोल रही थी कि मैं आपकी इस तरह से बर्ताव बिल्कुल भी सहन करने वाली हूँ नहीं। उसे एक बंद कमरे में बंद किया जाता है और कुछ लोग उसे मार रहे होते हैं। सच्ची में साउची के साथ बहुत गलत हो रहा होता है। हमें दिखाया जाता है जब इसके बारे में लू को पता चला तो वो चला गया, लेकिन इस बार वो व्हील चेयर में था और वो व्हील चेयर वाले लुक में चला गया था। वहाँ पर जाने के बाद वो दिखता है साउची तो बहुत गंदी सिचुएशन में थी। तो सबसे पहला काम ये होता है कि साउची की जो स्टेप सिस्टर होती है उसे उसका असिस्टेंट दो तमाचा लगाता है और जिस तरह से साउची को ट्रीट किया गया था उसी तरह से उन लोगों को ट्रीट किया जाता है। और लू को यहाँ देख यहाँ पर देखने के बाद साउची की स्टेप सिस्टर और पापा दोनों ही शौक में आ गए थे और वो लोग बोल रहे थे कि हमने तो इसको इसलिए पनिश किया क्योंकि आपसे शादी करना पड़ेगा, ये सोच के भाग गई थी और ये किसी रैंडम मैकेनिक से शादी करके आई है। तो आप सोचो ना मिस्टर लू, ये तो बहुत ज़्यादा बेशर्मी वाली बात है ना, बहुत एम्बैरेसिंग बात है ना। ये सुनने के बाद जो लू था वो बोलता है कि वो आप लोगों की प्रॉब्लम है, आप लोगों ने मुझे प्रॉमिस किया था कि आप लोगों की घर की बेटी मुझसे शादी करेगी, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आप किसी भी लड़की के साथ ऐसा बर्ताव करें, ऐसा वो बोलता है। और उसके बाद जो लू होता है वो बोलता है आज के बाद मैं आप लोगों के साथ कोई भी बिजनेस डील नहीं करने वाला जहाँ पर आप लोग इतने गंदे हो, ऐसा वो बोलता है। और उसके बाद वो वहाँ से निकल जाता है और साउची को भी इस तरह से रिस्क्यू किया जाता है। साउची आगे जा रही थी तो यहाँ पर हुआ क्या था ना, जो ये वाला बंदा था मिस्टर लू, वो थोड़ा अलग लग रहा था। वो full full tip top tie और सूट में, और वो ठीक से उसके शक्ल भी देख नहीं पा रही थी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा ख़राब हालत में थी और वो उसे ऐसे देख रही थी। तभी जो लू था वो बोलता है कि मुझे क्या देख रहे हो? वो बोलती कि मुझे लगा आपको मैंने कहीं देखा है, आपका शक्ल किसी से तो मिलता है। ये सुनने के बाद वो बोलती है कि बोलता है कि शायद तुम्हारा यार होगा, तुम्हारा बॉयफ्रेंड होगा। और बोलती कि वो मेरा बॉयफ्रेंड नहीं है। और उसके बाद वो बोलता है कि कमाल की लड़की हो, तुम्हें किसी ऐसे डिसेबल पर्सन से शादी करनी ना पड़े, इसीलिए तुमने एक रैंडम मैकेनिक से शादी कर ली और बोल रही हो कि तुम्हारा कुछ नहीं है। और उसके बाद वो बोलती है कि वो मेरा पति है मिस्टर लू। ये सुनने के बाद जो लू था वो बोलता है कि एक बात बताओ, तुम बोल रहे हो तुम्हारा पति है, लेकिन जब तुम प्रॉब्लम में थी तो बचाने के लिए तुम्हारा पति नहीं आया, मैं आया ना, तो सोचो तुम्हारा काम कौन आया, ऐसा वो बोलता है। साउची थी वो चुप हो जाती है। अब हमें ये दिखाया जाता है जब लू साउची को छोड़ने आता है तो वो उसे बोलता है कि तुम चाहे कुछ भी करो, किसी से भी शादी करो, लेकिन तुम सिर्फ मेरी हो। ये सुनने के बाद साउची वाज लाइक इसका दिमाग खराब हो गया है और वो बोल भी देते हैं कि मैं मैरिड हूँ और मैं बहुत खुश हूँ। ये सुनने के बाद लू बोलता है कि तुम्हारे पापा ने मुझसे थ्री हंड्रेड मिलियन लोन लिया हुआ था, बदले में उन्होंने प्रॉमिस किया था कि तुम्हारी मेरे मुझसे शादी करवाएंगे, तो उस चीज़ को तो वो ऐसे छोड़ नहीं सकते, ऐसा बोल के वहाँ से चला जाता है। अब हमें दिखाया जाता है रात को घर पे जो लीन होता है, लीन और डू एक ही बंदे हैं, बस उनका कैरेक्टर अलग है, इतना आप लोग समझ जाना। तो वो उसे सॉरी बोल रहा था और उसके फेस पे जो निशान थे उस पर मलहम पट्टी कर रहा था और उसे ऐसे गले लगाती है। और जो लू था वो मन ही मन में सोच रहा था कि इसके दिमाग में चलता क्या है। और उसके बाद नेक्स्ट दिखाया जाता है ये दोनों एक ज्वेलरी शॉप में गए हुए होते हैं और यहाँ पर तो ऑलरेडी कुछ लोग थे जो इनके क्लास और स्टैंडर्ड को लेके बहुत ज़्यादा गंदी गंदी चीज़ें बोलने लगते हैं और इवन ये तक बोल देते हैं वहाँ के गार्ड को कि अगर आपके शॉप में ऐसे कस्टमर आते हैं तो हमें नहीं आना, इसे अभी के अभी यहाँ से निकलवाओ। ये सब सुनने के बाद लू को बहुत गुस्सा आता है और वो बोलता है कि आप लोगों को क्या लगता है कि मैं नहीं खरीद सकता, एक काम करो यहाँ का सबसे महंगा रिंग उठाओ। ये सुनने के बाद साओची बोलती कि नहीं नहीं इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, चलो हम यहाँ से चले जाते हैं। और वो बोल रहा था कि नहीं मैं खरीद लूँगा। तभी साओची बोलती कि नहीं नहीं मैं तुम्हें प्रॉब्लम में नहीं डाल सकती, बहुत महंगा है यहाँ का सामान। और उसके बाद वो अपना कार्ड देता है, स्वाइप करने के लिए बोलता है, जहाँ पर ढेर सारे पैसे थे, ऑब्वियसली ये था लू फैमिली का लू। और उसके बाद वो लोग तो शौक में आ गए कि इतना ज़्यादा पैसा। और उसके बाद ये बोलने लगते कि पक्का इसने चुराया ही होगा, ऐसे कहाँ पर इतने पैसे होंगे एक मैकेनिक के पास, ऐसा वो बोल के मजाक बना रहे होते हैं। और उसके बाद जो हमारा लू था वो बोलता है कि अब हाँ मेरे पास पैसे, इसमें आप लोगों को क्या दिक्कत है। और तभी वहाँ पर आता है जो लू का फ्रेंड मतलब जो लू को जानता है वो वाला फ्रेंड, उसे वहाँ पर देखने के बाद बोलता है कि तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो, और वो उसे इशारा करता है कि प्लीज़ सच मत उगल देना। और उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि वो उन लोगों को डांट लगाता है, इस शॉप का ओनर जो लू का फ्रेंड था। और उसके बाद वो उन लोगों को वहाँ से भगा देता है और इवन जो हमारी साओची थी उसको सॉरी बुलवा देता है उससे, उसके सामने उन लड़कियों को। और बाद में जब साओची पूछती है कि तुम दोनों एक दूसरे को जानते हो क्या, तभी वो बोलता है कि हाँ मैं तो जानता हूँ, ये तो मेरा दोस्त है, ऐसे बोलता है शॉप ओनर। बाद में जब लू ऐसे उससे कोनी मारता है तो तभी वो बोलता है कि आई मीन टू से। और उसके बाद जो लू था वो बोलता है कि असल में ना मैंने इनकी मदद की थी एक बार, बहुत बड़ी मदद, तो इसीलिए ये मेरे साथ बहुत अच्छे हैं और तुम्हें तो पता ही होगा अच्छे लोगों के साथ हमेशा अच्छा होता है, वही वाला कंसेप्ट ऐसा वो बोलता है। और साओची को यकीन हो जाता है। और उसके बाद साओची इस शॉप से बहुत प्यारा सा रिंग उठाती है जो उसके प्राइस से अफोर्डेबल भी था। और उसके बाद वो बोलती है कि मेरे तरफ से तुम्हारे लिए गिफ्ट, अगर मेरे पास पैसे आएंगे तो मैं तुम तुम्हारे लिए इससे बड़ा रिंग लूँगी। ये सुनने के बाद लू स्माइल करता है और उसके बाद वो वहाँ पर कुछ चीज़ देख रही होती है। तभी जो लू था उसके जो दोस्त होता है वो बोलता है कि क्या बात है बड़ी, तुम्हें तो बहुत प्यारी बंदी मिली है, ऐसे तुम प्लान क्या है तुम्हारा। ये सुनने के बाद वो बोलता है कि कुछ नहीं। वो बोलता है कि प्यार हो गया क्या इस लड़के से, कितनी प्यारी भाभी है। ये सुनने के बाद लू बोलता है कि ऐसी कोई भी बात नहीं है, मुझे बस सच जानना है आखिर वो कौन था जिसकी वजह से मैंने अपने पेरेंट को खो दिया और मुझे इस तरह से पूरी लाइफ डिसेबल बनना पड़ा, मेरे पैरों को इतनी सारी प्रॉब्लम हो गई, मैंने जो झेला है ना इसकी वजह से, इसकी फैमिली की वजह से मैं इस चीज़ को कभी भूल नहीं सकता और मुझे इससे बदला लेना है, इसके फैमिली से बदला लेना है, ऐसा वो बोलता है। और वो पूरे ऐसे मन से बोला था कि मैं इससे प्यार तो कभी नहीं करूँगा, तो बाद में ऑब्वियसली झूठ तो साबित होना ही है। और वो बोलता है कि कोई बात नहीं बड़ी। और उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि लू और साओची एक दूसरे से बात करने लगते हैं काफ़ी प्यारे हुए में। और उसका दोस्त बोल रहा था कि ये देखो मेरा दोस्त कितना बड़ा दोगला है, बोल रहा है इससे प्यार नहीं करेगा और इसके साथ इतना कंफर्टेबल है, ऐसा तो हो ही नहीं सकता, इतनी प्यारी लड़की से कौन प्यार नहीं करेगा, ऐसा वो सोच रहा था। अब हमें ये दिखाया जाता है कि जब साओची फर्स्ट डे काम पे जाती है तो पहला काम वो ये करती है कि लू से टकरा जाती है, जो ऑफिस में कोई नहीं करता था। और ये देखे ना सारे एम्प्लॉय सोच रहे थे कि ये तो अटेंशन लेने के लिए सब कर रही है। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है जब वो एलिवेटर में जाते हैं यानी कि लिफ्ट पे, तो वहाँ पर भी ऐसा होता है कि लू पहले जा चुका था और वो बोलता कि स्टेयर यूज करो लेटर। और उसके बाद वो सोच रही थी कि इतना ज़्यादा मैं कैसे करूँगी, लेकिन वो बोलता है कि चुपचाप ऐसे करो, ऑफिस टाइम से अंदर तुम्हें अंदर जाना है, वरना तो तुम आज ही जॉब से निकाले जाओगे। बेचारी जैसे तैसे ऊपर जाके मैनेज कर लेती है। और उसके बाद हमें ये दिखाया जाता है कि जो हमारी बंदी होती है वो जैसे ऑफिस में जाती है तो सब लोग उससे बहुत जलते थे। रीज़न ये था कि उसका पहली बार में सिलेक्शन हो गया था, बहुत सारे एम्प्लॉयज़ वहाँ पर आए हुए थे काम करने के लिए, लेकिन कोई सिलेक्ट हुआ नहीं। सो वो सब लोग उसका मजाक बनाने लगते हैं, उसे मारपीट करने लगते हैं। और लकीली किसी भले मानुस ने ऑलरेडी लू के असिस्टेंट को इसका वीडियो भेजा हुआ था तो असलियत पता था, वरना तो यहाँ पर बहुत बड़ी प्रॉब्लम होने वाली थी और लू आके वहाँ पर सिचुएशन को संभाल लेता है। बाद में वो उसे अपना हैंडकरचीफ देता है और वो बोलता है कि अपने फेस पे लगा हुआ गंदी चीज़ को पोंछ लो। और उसके बाद हमें दिखाया जाता है शाम वाला सीन जहाँ पर हमारी सावची जब जाती है स्टोर रूम में कुछ लेने के लिए तो वहीं पर उसे लॉक किया जाता है। और यहाँ पर ये दिखाया जाता है कि जो जिन्होंने लॉक किया हुआ था वो लोग बात कर रहे थे कि आज तो वहीं पर मरेगी। तभी जो हमारा लू होता है उसके बारे में सुन लेता है कि किसी ने सावची के साथ एक कर दिया। और गाइज़ यहीं पर ये वाला पार्ट ख़त्म होगा। सो आप लोग मुझे बताओ, मुझे ये ड्रामा कंटिन्यू करना चाहिए या नहीं, क्योंकि मैं आप लोगों के मर्ज़ी के हिसाब से ही ड्रामे को कंटिन्यू करने के बारे में सोच रही हूँ। तो प्लीज़ ज़रूर बताना आपको ये वाला पार्ट कैसा लगा और आप लोग चाहते हो या नहीं इसके अगले पार्ट्स बने। अगर आपको ड्रामा अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच.